मन में विनम्रता का भाव, जीवन की प्रत्येक अनुभूति का चिंतन, चित्त की चंचलता की संयमित साधना, जीवन के अनित्यता की समझ निब्बाण के रास्ते खोल देती है। Aaj ki Baat. Aaj ki Baat, स्वागत। आप जानते हैं कि Aaj ki Baat में हम तथागत बुद्ध की शिक्षा से जो मार्गदर्शन हमारे जीवन के लिए आता है उसे हम अपने पक्ष में समझने का प्रयास करते हैं। और इसी कड़ी में हम देख रहे थे कि, अ, तथागत बुद्ध जिस संगठन की बात करते हैं वो संगठन कैसे तैयार होता है। तो वो संगठन तैयार होता है तथागत बुद्ध के उपदेश के द्वारा। जो लोग सामंजस्य से इकट्ठे होते हैं वे कभी भी एक दूसरे से अलग नहीं जाते और वे एक संघ होते हैं। तो आइए इसी बात को आगे बढ़ाते हैं। देखिए कि बुद्ध के इस वास्तविक संघ में दो प्रकार के सदस्य होते हैं, उपासकों को उपदेश करने वाले भिक्षु और बदले में भिक्षुओं को अन्न वस्त्र दान करने वाले उपासक। ये दोनों मिलकर धम्म का प्रचार करते हैं और उसे स्थायी बनाते हैं। बिल्कुल सामान्य सी बात। सामान्य उपासक उपासिकाओं के जीवन को ठीक बनाने के लिए उनको उपदेश करने वाले भिक्षुओं का एक संघ, और ये जो आदर्श संघ है इस संघ को भोजन, वस्त्र आदि जो, जो उनकी आवश्यकता की चीजें हैं इसको उन्हें दान करने वाला उपासक उपासिकाओं का संघ, ये मिलकर तथागत का संघ। अब इसमें ये जो दो लोग हैं, एक उपासक और दूसरे भिक्षु, ये दोनों मिलकर उसको परिपूर्ण बनाते हैं। फिर संघ को परिपूर्ण बनाने के लिए उसके सदस्यों में पूर्ण सामंजस्य होना चाहिए। अब ये संघ परिपूर्ण तभी होगा जब इनमें सामंजस्य होगा। भिक्षु उपासकों को उपदेश देते हैं और उपासक उस उपदेश को ग्रहण करने, ग्रहण कर उसमें श्रद्धा करते हैं, इसलिए दोनों में सामंजस्य पैदा हो सकता है। संघ के सदस्य को आपस में प्रेम और भाईचारे से मिलना जुलना चाहिए। जो उपासक उपासिकाएँ हैं, भिक्षु भिक्षुणियां, इनका सबका ये जो संघ है, इन लोगों ने एक दूसरे के साथ आपस में मिलना जुलना चाहिए।
साथी उपासकों के साथ रहने में आनंद अनुभव करना चाहिए और एक दूसरे के साथ एक हृदय बनने का प्रयास करना चाहिए। तभी तो ना एक दूसरे के साथ मित्रत्व का संवाद जो है वो विकसित होगा, जब लोग एक दूसरे से मिलेंगे। संघ में सामंजस्य पैदा करने में छह बातें सहायक सिद्ध होगी। देखिए, कहा गया है कि यदि संघ में सामंजस्य पैदा करना है तो इसमें छह बातें सहायक सिद्ध होगी। संघ का मतलब उपासक उपासिकाएँ, भिक्षु और भिक्खुणियां, इन सब का मिलकर होता है संघ। वे हैं कि सबसे पहली बात कि इनमें कौन सी छह बातें जो इसके लिए सहायक सिद्ध होगी, तो इसमें पहली बात है करुणामय वचन बोलना। जो आपस में बातचीत होती है इसमें करुणामय वचन हो, करुणा हो। दूसरी बात, करुणामय आचरण होना, इनका आपस में जो आचरण है वह करुणामय हो। तीसरी बात, इन दोनों के व्यवहार में भिक्षु भिक्खुणियां, उपासक और उपासिकाएं, इनके बीच में जो भावना है वो करुणा की हो। चौथी बात, मिली हुई वस्तु आपस में बांटना। किसी एक के पास में कोई चीज आ जाए तो वे एक दूसरे के साथ मिल बांट कर उसका इस्तेमाल करें। पांचवी बात, समान पवित्र शीलों का पालन करना। एक समान सभी ने पवित्र शीलों का पालन करना, और इसलिए बौद्धों की जीवन शैली में पंचशीलों का बड़ा ही महत्व है। और छठी बात, परस्पर सम्यक दृष्टि रखना, एक दूसरे के बीच सम्यक दृष्टि रखना परस्पर। ये छह चीजें हैं। इन छह चीजों के साथ संगठन बना रहता है और संगठन को बनाए रखने में ये चीजें सहायक सिद्ध होती है। इसमें सम्यक दृष्टि केंद्र में है, जो दूसरी पाँच बातों को घेर लेती है। संघ की उन्नति के लिए आवश्यक सात सात नियमों के दो समूह है और उसका पहला समूह है कि भिक्षुओं को बार-बार उपदेश सुनने के लिए इकट्ठा होना चाहिए और उन पर चर्चा करनी चाहिए। भिक्षुओं ने आपस में एक दूसरे के साथ मिलना चाहिए और उपदेशों पर चर्चा होनी चाहिए बार-बार। वे खुले दिल से आपस में मिलेंगे तो एक दूसरे का आदर करेंगे, वरना सब अहंकार में रहेंगे। इसलिए एक दूसरे के दूसरे से खुले दिल से मिलना चाहिए। वे निर्धारित भिक्षु नियमों का आदर करेंगे और उनमें अकारण परिवर्तन नहीं करेंगे।
बहुत बार ऐसा होता है कि तथागत ने जो छूट दी हुई है कि भाई वक्त वक्त पर विनय में बदलाव कर लीजिएगा, तो ऐसा ना हो उसका मतलब कि बार-बार उन विनयों में बदलाव ही होता रहे और उसका कोई अर्थ ना हो। लेकिन एक दूसरे के साथ जब आपस में मिलेंगे, मिलजुल कर बातचीत करेंगे, तो विनय में ऐसे बदलाव नहीं कर पाएंगे। जो आवश्यक है उन्हीं पर चर्चा होगी। चौथी बात, वृद्ध और युवा सदस्य एक दूसरे के साथ शिष्टता से व्यवहार करेंगे। अगर एक दूसरे के साथ शिष्टता से व्यवहार नहीं होगा, वृद्धों का सम्मान तो होगा, लेकिन जो युवा है उनकी भी अपनी एक आत्मीयता होगी, उनका भी एक व्यक्तित्व होगा, उसका भी सम्मान होना चाहिए। पांचवी बात, अपने चित्त की रक्षा कर सच्चाई और विनय को अपना लक्ष्य बनाएंगे। और छठी बात, किसी शांत स्थान में रहकर वे अपने आचरण को शुद्ध करेंगे और दूसरे आदमी को आगे रखकर और स्वयं पीछे रहकर मार्ग का अनुसरण करेंगे। ये जीवन का सबसे ही महत्वपूर्ण अंग होता है कि हम जब अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं तो एक दूसरे के साथ मिलजुल कर बढ़ना ये बड़ा ज़रूरी होता है। और सातवीं बात है कि सभी लोगों से प्यार कर अतिथियों का हार्दिक आदर सत्कार करेंगे और रोगियों की अच्छी सेवा शुश्रूषा करेंगे। ये भिक्षुओं के जीवन का बड़ा महत्वपूर्ण अंग जो हम सबके सामने तथागत की शिक्षा से आता है। इन सात नियमों का पालन करने से संघ की कभी हानि नहीं होगी, ये कहा जाता है। हम इस समय देख रहे हैं Aaj ki Baat में कि बुद्ध क्षेत्र का निर्माण कैसे होता है। तो बुद्ध क्षेत्र के निर्माण की ये बात को आप तक पहुंचाते हुए यहां रुकते हैं, इस वादे के साथ कि हम आपसे पुनः मिलेंगे कल, जब हम इसी बात को आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिएगा।
Aaj ki Baat.